आपकी मिलेगी फीस स्ट्रक्चर के बारे में। गाइज फीस स्ट्रक्चर जो है इसका काफ़ी नॉर्मल है, पर guys as compare to any other government college मुझे लगा ज़रा सा हाई है। नाइन लैक्स का एल पी ए बहुत ही अच्छा लगा मुझे। और यहाँ पर एवरेज सी टी सी गाइज मुझे लगा काफ़ी कम as compare to any private college और गवर्नमेंट कॉलेज, क्योंकि जो रैंक ये मांग रहे हैं उनके हिसाब से गाइज ये काफ़ी एवरेज सी टी सी मुझे लगा कम, क्योंकि गाइज टू पॉइंट। तो आप एक गवर्नमेंट कॉलेज खोज रहे हो और आपकी रैंक है वन थाउजेंड से, मतलब आपकी रैंक है ऑलमोस्ट वन थाउजेंड, टू थाउजेंड के अंदर से आपकी रैंक है करीब बीस हज़ार के अंदर, तो you can surely try for this college. Okay, so hey guys, my name is Vivek and this video is all about our college talk series episode number three, जहां पर गाइस हम बात करेंगे एक गवर्नमेंट कॉलेज की, that is government college of engineering and leather technology. ये गाइस कॉलेज आपको मिलेगी सॉल्ट लेक में, मतलब सॉल्ट लेक एरिया पे जाने के टाइम पे। स्पेशली गाइस मैं आपको बात करूं तो मैंने भी ये कॉलेज एक बार विजिट किया है फॉर अ टेक फेस्ट, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा, तो मुझे पसंद भी आया। कॉलेज में टेक फेस्ट के लिए जा रहा था कहूँ, और मैं जा रहा था N S E C tech fest के लिए, तो उस दौरान पे मैं एक कॉलेज को विजिट किया था, पर मुझे इसका इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी पसंद आया, सो मुझे अच्छा लगा। और इसके बाद गाइज यहाँ पर हम आ, तो मेरी रिव्यूज़ की ऐसी बात हो गई, पर हम इस वीडियो में क्या जानेंगे पहले वो बात करते हैं। मैं तो हमेशा टॉपिक से चले जाता हूँ बाहर, मैं बेसिकली आपसे पर्सनली ज़रा बात कर लेता हूँ। अब यहाँ पर गाइज मैं आपको इस वीडियो पे काफ़ी कुछ बताऊंगा, कट ऑफ सट ऑफ, जैसे कि आपने College Talk सीरीज में देखा। और गाइज यहाँ पर सीट मैट्रिक्स वैट्रिक्स सब डील करेंगे। और अगर आपको सीट मैट्रिक्स की आपको पीडीएफ चाहिए तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। और यहाँ पर आपको जो भी इन्फॉर्मेशन बता रहे हैं ऑफिशियल वेबसाइट से है, यहाँ पर कुछ भी ऐसा मनगढ़ंत नहीं है जो मैं बेसिकली आपको बता रहा हूँ। सिर्फ लास्ट में एक ऐसा स्लाइड आएगा जहाँ पर मैं आपको बोलूँगा माई रिव्यू, यहाँ पर मैं आपको दूंगा अपने रिव्यू। तो यहाँ चलिए बात करते हैं गाइज, यहाँ पर इसकी कैंपस साइज है, अभी ये ब्लू कलर का हो चुका है बिल्डिंग, तो यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। ये अगर कॉलेज की कैंपस तो मुझे काफ़ी अच्छी लगी, ज़रा हरा भरा है और अच्छा भी लगता है देखने में। चलो अब बात हो गई उतनी। और इसकी गाइस इसकी अच्छी सी इक्विपमेंट्स है इसके अंदर, और मैं जितना भी इसकी कंप्यूटर लैब पे गया था तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा, तो इसलिए मैंने कंप्यूटर लैब का भी एक पिक्चर दिया है यहाँ पर, यहाँ से नेट से मिला है मुझे, पर ये स्पेशली बहुत अच्छा है और इसकी स्मार्ट क्लासरूम्स भी अच्छी है। अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन इस कॉलेज के बारे में चाहिए तो आपको बेसिकली इसकी कॉलेज के वेबसाइट्स में जाना पड़ेगा, that is G C E L T dot gov dot in, मतलब जी ओ वी डॉट इन। तो यहाँ पर गाइज यहाँ पर आपको मिल रहा है एकेडमिक डिटेल्स, यहाँ इन्होंने सबमिट किया है इस साल wbjee में। तो ये दे रहे हैं अपने कि अपने पास कंप्यूटर साइंस के लिए है सिक्सटी सीट्स, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए है फोर्टी सीट्स, यहाँ पर Leather Technology बीटेक के लिए है थर्टी सीट्स। पर अगर आप यहाँ पर एमटेक करना चाहो इन फ्यूचर तो आप एमटेक के लिए भी ऑप्ट कर सकते हो, that is about twenty five seats आपको मिलेंगे। और अगर गाइज यहाँ पर बात करें faculty person faculty ratio, so guys यहाँ पर आपको टेन परसेंट तक का फैकल्टी रेशियो मिल सकता है। और गाइज कुछ कुछ जगहों पर जैसे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पे ज़्यादा परसेंटेज है और Leather Technology में तो बात करें तो कुछ ज़्यादा ही है, मतलब इस कॉलेज का नाम भी है गाइज Leather Technology। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि गाइज सेरेमिक टेक्नोलॉजी और जितने भी सारे गवर्नमेंट कॉलेजेस उभर के आ रहे हैं, इनकी जो नाम है वो कॉलेज तो है ही, पर इनके साथ दो और स्ट्रीम्स है, that is IT and आपकी हो गई कंप्यूटर साइंस। पर इन्होंने ये दो स्ट्रीम्स ऐड क्यों किए हैं गाइज? बच्चे को भी तो चाहिए कुछ पढ़ने के लिए, आप समझ रहे हो, तो अच्छी बात है भाई। जैसे जोक के लिए बोला आप सीरियस हो जाओगे क्या?
सो गाइस इनकी बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो गाइस इनकी जो लाइब्रेरीज है वो काफ़ी अच्छी लगी मुझे। Number of titles in libraries is 9050, पर इनकी बुक्स को देखिए तो गाइस 31,000 के करीब है, बहुत ही अच्छा लगा। और बॉयज़ कॉमन रूम भी वन दिया है और गर्ल्स कॉमन रूम भी वन दिया है, तो आप अंदर जाकर खेल वेल सकते हो। इंडोर इंडोर स्पोर्ट्स फैसिलिटी दी है और कॉमन कंप्यूटिंग सेंटर है जैसे नॉर्मल होता है। कॉमन कंप्यूटर्स हैं काफ़ी कम, मुझे लगा कि गाइस 150 कंप्यूटर्स काफ़ी केपेबल नहीं है, पर गाइस यहाँ पर कंप्यूटर के स्टूडेंट्स ही हैं 60 तो। और गाइस यहाँ पर मुझे लगा कि ज़रा ज़्यादा होना चाहिए था। आउटडोर स्पोर्ट्स फैसिलिटी है क्योंकि गाइस कैंपस ठीक ठाक है तो आप आउटडोर पे खेल सकते हो। बहुत सारे ऐसे यहाँ पर वेस्ट बंगाल में कॉलेजेस मिलेंगे जहाँ पर आउटडोर फैसिलिटी नहीं होगी, तो आप पहले से समझदार हो जाओ, मैं भी बेवकूफ़ बना। अब यहाँ पर गाइज आपकी मिलेगी फीस स्ट्रक्चर के बारे में। गाइज फीस स्ट्रक्चर जो है इसका काफ़ी नॉर्मल है, पर guys as compare to any other government college मुझे लगा ज़रा सा हाई है, ठीक है, कुछ कुछ कॉलेजेस से। तो यहाँ पर किसी गाइज IT की बात करें तो गाइज वन लाख प्लस हो गया है, क्योंकि IT is a new branch here, so one lakh plus आपकी चली जाएगी। फोर ईयर्स की फी बारह हज़ार रुपये करके पड़ेगा पर सेम। और यहाँ पर गाइज बीटेक की बात करें तो गाइज यहाँ पर छः हज़ार रुपये करके पर सेम पड़ रहा है। मैंने इसको कैलकुलेट करके देखा that is about fifty two thousand fifty rupees. बहुत अच्छा लगा मुझे। अगर आप Leather Technology लेते हो, जिस कॉलेज का नाम ही है Leather Technology, तो Leather Technology में आपकी फीस होगी काफ़ी कम, मतलब आपको तो सेकंड सेमेस्टर में पैसे भी देने की ज़रूरत नहीं है, है कि नहीं। यहाँ पर आपको छः सेमेस्टर आपको देना पड़ेगा तीन हज़ार रुपये, मतलब टोटल कितने हुए हमारे पास six into six three six zero zero. हाँ, यहाँ पर नाइन थाउजेंड आपको प्लस करना है, मतलब दस हज़ार प्लस कर दीजिए, ऑलमोस्ट आपके हो गए कितने फोर्टी फाइव थाउजेंड के करीब आपके पड़ गए पूरी फीस, ठीक है, मतलब फोर फिफ्टी रुपीज़ कम उससे। और यहाँ पर एमटेक के लिए देखें तो एमटेक के लिए भी ओके फीस है, जो आप बेसिकली आप मेरे वीडियो तो एमटेक के लिए देखोगे नहीं, तो अच्छी बात है। अब गाइस हम अगर बात करें इसकी placement रिकॉर्ड के बारे में, जैसे कि मैंने आपको बताया था ये एक सौ साल पुराना एक कॉलेज है गाइस, बहुत ही ज़्यादा एक्सीलेंट टीचिंग इनकी स्टाफ्स है और ये ऐसा दावा करते हैं, पर मुझे ऐसा नहीं लगता, वैसे स्टूडेंट्स को ऐसा नहीं लगता है बहुत सारे। सो गाइस यहाँ पर अच्छी कॉलेज है, एक सौ साल पुरानी है और यहाँ पर placement रेशियो इन्होंने दिया है कि गाइस इनकी सेवेंटी फाइव परसेंट तक की एवरेज placement रेशियो है, मतलब मैं सेवेंटी फाइव फोर है, सेवेंटी एट है, सेवेंटी फाइव है, तो सेवेंटी फाइव एवरेज पकड़ लेते हैं। और गाइस इन्होंने 2018 में एक बहुत ही अच्छा placement दिया जहां पर उनको मिला इन कैंपस में नाइन लैक्स का एलपीए, बहुत ही अच्छा लगा मुझे। और यहाँ पर एवरेज सीटीसी गाइस मुझे लगा काफ़ी कम as compare to any private college और गवर्नमेंट कॉलेज, क्योंकि जो रैंक ये मांग रहे हैं उनके हिसाब से गाइस ये काफ़ी एवरेज सीटीसी मुझे लगा कम, क्योंकि गाइस two point four, two point eight, three lakhs ये काफ़ी एवरेज सीटीसी कम है। ये मेरी रिव्यूज़ है, पर आपकी आ, अलग भी लग सकती है, क्योंकि गाइस ये गवर्नमेंट कॉलेज है और वेस्ट बंगाल के गवर्नमेंट कॉलेजेस की हालत ऐसी है, मतलब ये सभी को पता है। पर कुछ ऐसे गवर्नमेंट कॉलेजेस जैसे कि मैंने आपके लास्ट वीडियो में कल्याणी के बारे में बात किया जहाँ पर फोर्टी वन लैक्स था। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो क्लिक करो भाई आई बटन पे या फिर डिस्क्रिप्शन पे लिंक आपको मिलेगा ही। जैसे कि मैं हर वीडियो पे आपको बता रहा हूँ गवर्नमेंट कॉलेजेस की, तो अगर आप वीडियो पहली बार देख रहे हो तो समझ जाओ कि यहाँ पर लिखा है candidate must be a domicile of West Bengal for admission to any seat in any government aided engineering technology pharmacy colleges. तो समझ जाओ कि ये अगर आप वेस्ट बंगाल के डोमिसाइल सर्टिफिकेट है आपके पास तभी आप इसे ऑप्ट कर सकते हो। अगर आप वेस्ट बंगाल के थे या फिर दस साल पुराने आपके माता पिता के यहाँ घर वर है तो आप बना सकते हो अपने डोमिसाइल सर्टिफिकेट। आपको कैसे बनाना है ये वीडियो पे मैंने समझाया। गाइस यहाँ का अगर सीट मैट्रिक्स की बात करें तो गाइस अच्छी खासी सीट मैट्रिक्स है, आपको मिल सकती है बहुत सारी सीट्स। 31 है वो जनरल सीट्स हैं, जो 2 है वो जनरल पी ये हैंडीकैप के लिए है, ओबीसी ए फिर ओबीसी बी। अगर आपको ये सारी चीज़ें समझने के ऊपर पे क्या था जो मैं बेसिकली मिस कर रहा हूँ यहाँ पर, सो बेसिकली वो आप यहाँ पर एक काम कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आपको सीट मैट्रिक्स का डाउनलोड लिंक, आपसे डाउनलोड कीजिए, सर्च कीजिए इस कॉलेज के बारे में, आपको स्पेशली फर्स्ट टाइम पे यह मिल जाएगा। तो बहुत ही अच्छी बात है। और यहाँ पर हम गाइस बात करेंगे 2019 की कुछ कट ऑफ्स। जैसे कि गाइस हम 2019 की कट ऑफ्स क्यों देखते हैं, हम 2019 की कट ऑफ देखकर आपको बताएंगे कि जनरल पे क्या वैरी कर सकता है। गाइस 2019 में कंपटीशन था काफ़ी हाई क्योंकि लेट पे हो रहा था काउंसलिंग। सो मैं इसलिए कहना चाहता हूँ गाइस इस साल होगा कंपटीशन ज़रा सा लो क्योंकि अभी तक जेईई मेंस की रिपोर्ट नहीं आई है। तो इसलिए मैं कहना चाहता हूँ कि गाइस इस साल आपके काफ़ी चांसेस है कि you will get a good college in low rank. So guys यहाँ पर मतलब हाई रैंक, मतलब आपकी ज़्यादा रैंक आ चुकी है तो आप जा सकते हो अच्छे कॉलेजेस में। फॉर एग्जाम्पल गाइस यहाँ पर कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग के लिए देख सकते हो four thousand six hundred and nine, S C candidate के लिए फोर्टीन थाउजेंड, एस टी कैंडिडेट के लिए थर्टी थ्री थाउजेंड, कंप्यूटर साइंस की बात कर रहा हूँ मैं। यहाँ पर गाइस टी एफ डब्ल्यू के लिए थ्री नाइन वन वन। यहाँ पर अगर हम बात करें इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की तो सात हज़ार जा रही है, और यहाँ पर leather technology के लिए गाइस तो सोलह हज़ार। तो आप एक गवर्नमेंट कॉलेज खोज रहे हो और आपकी रैंक है वन थाउजेंड से मतलब आपकी रैंक है ऑलमोस्ट वन थाउजेंड, टू थाउजेंड के अंदर से आपकी रैंक है करीब बीस हज़ार के अंदर, तो you can surely try for this college. Okay, for leather technology आप जा सकते हो यहाँ पर अगर आपकी दस हज़ार से बीस हज़ार तक की रैंक है, अगर आपको leather technology पसंद है। पर अगर आपकी गाइस वन हज़ार से लेकर बीस दस हज़ार तक की रैंक है तो आप श्योरली इस पर ट्राई कर सकते हो। पर मैं आपको सच बात बताऊं कि गाइस डिसेंट्रलाइज काउंसलिंग जब हुई थी इस कॉलेज में तो बहुत सारे सीट्स इसमें ब्लैंक हो गए थे, बहुत सारे स्टूडेंट छोड़ देते हैं ऐसे कॉलेजेस। तो इस दौरान पे गाइस मैंने लास्ट में आईटी फील्ड पे एक बच्चा गया था, दैट इज अबाउट थर्टीन थाउजेंड उनकी रैंक थी, तो उन्होंने यहाँ पर ले लिया था, पर वो हुआ था डिसेंट्रलाइज में। तो मैं कहूँगा दस हज़ार तक की आपकी रैंक है तो surely you can try for this college. Okay, ये 2019, अब 2018 की चलिए बात कर लेते हैं कुछ। तो 2018 में आप देख सकते हैं कि कंप्यूटर साइंस 5000 तक चली गई, यहाँ पर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आपका 10000 चली गई। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपकी 10000 तक की रैंक है ना, तो you can surely try for this college. And आपकी leather technology की बात करें तो गाइस यहाँ पर 20000 तक चले गए, जैसे कि मैंने आपको बताया था। तो यही सारी चीज़ें आपको बेसिकली समझने की ज़रूरत है। तो आप यहाँ पर दस से बीस तीस हज़ार तक की, देखिए मैं बीस हज़ार कह रहा हूँ, पर आप यहाँ पर बीस हज़ार को प्लस कर लीजिए और चार हज़ार के साथ। आपकी अगर रैंक है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में दस हज़ार, तो आप इसे और दो हज़ार के साथ प्लस कर लीजिए, आप वहाँ तक ट्राई कीजिए, तब आपके चांसेस काफ़ी बढ़ेंगे, ठीक है ना। आप मतलब बेसिकली क्या समझिए कि ओके, मेरा, मैं विवेक ने बताया कि यहाँ पर मेरा बारह हज़ार है, उसमें आपको चार, मैंने कहा था कि पाँच हज़ार है, तो मेरी पाँच हज़ार तक तो आ गई है, फिर भी मैं उससे ऊपर बढ़ूंगा। जो मैं कह रहा हूँ जिस रैंक को आपको बेसिकली मैं जिस रैंक को कह रहा हूँ वो रैंक आपकी नहीं आई तो आप उसे ऊपर भरिए, जिसका रैंक को कह रहा हूँ मैं नीचे तो उस रैंक को आप नीचे भरिए, ऐसे कर करके नीचे जाइए, जैसे कि वो ना लगे तो आपको ये मिल सकता है। ऐसा कुछ तो नहीं है ना कि ऊपर मैंने भर दिया तो इसलिए भाई मेरे को निकाल देगा काउंसलिंग से, क्यों भर रहे हो यार, तुम्हारी औकात नहीं है, ऐसा तो नहीं है।
है कि नहीं? ऐसा कुछ नहीं है। तो आपको बेसिकली समझने की ज़रूरत ऐसा नहीं है, आपको जो मन में आए उसको भरिए। So at last guys it was about my review कि मुझे क्या लगा इस कॉलेज के बारे में। तो मुझे लगा गाइस काफ़ी अच्छा इस कॉलेज के बारे में, और मुझे लगा एक चीज़ का दुख क्योंकि एवरेज placement जो इसकी रेशियो है वो भी ओके लेवल की है, मतलब उतनी ज़्यादा हाई नहीं है। और ये कॉलेज की कैंपस मुझे अच्छी लगी थी तो मुझे ओके लगा, उतना भी बड़ा कैंपस नहीं है। और अगर हम बात करें इसकी रिव्यू के बारे में, क्या लगता है मुझे कि ये कॉलेज कैसा होगा। सो गाइज अगर आपकी पैसे की कुछ प्रॉब्लम्स है, आप सोच रहे हो कि एक ओके कॉलेज ले सकें, तो आप बेसिकली इस पर ट्राई कर सकते हो। पर अगर आपके पास है T F W certificate, you can try for a good T F W colleges. अगर आपकी सत्रह हज़ार तक की रैंक है तो आप तो नहीं जा सकते, पर अगर आपकी नौ हज़ार आठ हज़ार तक की रैंक है तो you can go for a private college for in T F W seats. यहाँ पर आपकी जो I T field की जितनी फीस है उतने की एवरेज आपको पड़ेगी, कुछ रुपए ज़्यादा पड़ेंगे। पर मैं आपको कहना चाहता हूँ कि आप अगर टी एफ डब्ल्यू पे जा सकते हो तो जाओ, पर अगर आपको पैसे की प्रॉब्लम है तो you can try for a government college too. You have two options, okay. But मुझे अगर मेरे को ऑप्शंस मिलता तो मैं क्या करता, मैं मैं अगर मेरी टी एफ डब्ल्यू की होती तो मैं ट्राई करता for a good B tech college. पर अगर मेरे को अगर लगता कि नहीं ओके मैं गवर्नमेंट कॉलेज पे ही प्रोस्पेक्टिव अपना दिमाग बैठा रखा हूँ, तो you can go for a government college. इसमें आपको बहुत सुविधा होगा क्योंकि गाइस प्राइवेट कॉलेज में आपके मार्क्स के काफ़ी प्रेशर होंगे, ये सारी चीज़ें होंगी, पर गवर्नमेंट कॉलेज में ये सारी प्रेशर्स नहीं होते आपके दिमाग पर। तो आप बेसिकली गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ते पढ़ते अपने फ्यूचर स्टडीज़ के बारे में पढ़ सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं एक प्राइवेट कॉलेज में पढ़ूँ, वहाँ पर फोर्स करेगा मुझे placement placement के लिए, पर मैं अगर चाहूँ फ्यूचर स्टडीज़ करना तो यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज में मैं अटेंड नहीं भी कर रहा हूँ कॉलेज, तो मैं बाहर में जाकर कोचिंग सेंटर्स में अच्छी तैयारी कर रहा हूँ जिससे कि मैं निकाल सकूँ कुछ एग्जामिनेशन। ये सारे दिमाग में आपको पहले से फिट कर लेना है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो गाइस वीडियो को कीजिए लाइक, और अगर आपको और भी ऐसे वीडियोस देखने हैं तो वीडियो वो चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। और College Talk सीरीज़ के फर्स्ट और सेकंड एपिसोड आपने नहीं देखे तो श्योरली देख लीजिए, और भी सारे वीडियोस जल्दी से आने वाले हैं चैनल पे। कीप लाइकिंग द वीडियो. और वीडियो जब सीरीज गवर्नमेंट कॉलेज सब खत्म हो जाएंगे तो मैं आपकी एक वीडियो के अंदर सारी चीज़ें बता दूंगा कि कौन कितने रैंक के अंदर आपको क्या अप्लाई करना चाहिए।